तो फिफ्ट वाले बच्चों ने ये मेरा मित्र लिखना है ये मैं वैसे ही आपको लाइन से बताने लगाऊं लेकिन आपने मतलब आपने से लाइन भी बना सकते हैं मेरा मित्र राम मेरा पक्का मित्र है वह पांचवी कक्षा में पढ़ता है यहाँ पर बिनदी डालनी नहीं पढ़ता है उसकी आयू 12 वश है वह बढ़ा, यहाँ पर बिनदी डालनी बढ़ा श्वस्त और सुंदर है ठीक है उसका कद लंबा है और बाल काले घने हैं ठीक है बाल काले घने हैं वह सदा साफ सुत्रे साफ सुत्रे बीच में लाइन डाल ली बस्तर पहनता है वह बड़ा बड़ा में भी बिंदिया नहीं है यहां पर रहों के नीचे प्रिश्रमी रहों को छोटी और माँ को बड़ी प्रिश्रमी है उसके पिता जी एक वकील है आप कुछ भी लिख सकते हैं जो आपका मित्र है पिता जी के बारे में उसकी माता जी एक स्कूल में पड़ाती हैं राम बहुत होनहार लड़का है वह प्रिक्षा में सदा प्रथम रहता है वह कमजोर लड़कों की सहाइता करता है वह सदा समय पर स्कूल जाता है समय पर वह सदा सच बोलता है सभी अध्यापक उससे प्यार करते हैं बगवान करे उसकी आयू लंबी हो तो ऐसे आपने ये पढ़ना भी है और उसके बाद आपने अपलेखना है ठीक है एक बर तो बाड़ा देख लो मेरा मित्र राम मेरा पका मित्र है ठीक है चाहिए लाइने डाल लो वह पांजवी कक्षा में पढ़ता है उसकी आयू बड़ा वर्ष है आयू लिखतो वह बड़ा स्वस्त और सुन्दर है उसके बाड़े में लिखतो उसका काद लंबा है और बाल गने हैं काले गने हैं वह सदा साफ सुतरे कपड़े पहनता है वह बड़ा प्रिश्रमी है ठीक है न यह उसके बाड़े में लिख दिया है अब उसके पेरेंट्स के बाड़े में उसके पिता जी एक वकील है उसकी माता जी एक स्कूर में पढ़ाती है राम बहुत हूनहार लड़का है वह प्रिक्षा में सदा प्रथम रहता है वह कमजोर लड़कों की साइटा करता है वह सदा समय पर स्कूल जाता है वह सदा सच बोलता है सभी यद्याबक उससे प्यार करते हैं यहां बिंदिया नहीं है सभी यद्याबक है नहीं बहुँ वच्चन है इसलिए बिंदिया नहीं है बगवान करे उसकी आयू लंबी हो तो ऐसे आपने कर रहा है